डियर स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें एक Quadratic Equation दी हुई है और हमें यह बताया गया है कि इस Quadratic Equation के जो दो रूट्स है वो इक्वल है। तो इस कंडीशन में आप k की वैल्यू फाइंड आउट करो। सबसे पहले तो मैं इस इक्वेशन को अरेंज करता हूँ, ढंग से लिखता हूँ। ये बन जाएगी k x square, k x और x को मल्टीप्लाई किया, फिर के एक्स को मैं माइनस टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये बन जाएगा minus of twice of k x plus six is equal to zero. तो ये अरेंज हो गई प्रॉपर तरीके से। अब इसको मैं कंपेयर करता हूं इस गिवन Quadratic Equation को standard form of Quadratic Equation से। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है? A x square plus b x plus c is equal to zero. इसमें a है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, b है x का कोफिशिएंट और c एक कांस्टेंट नंबर है। अगर अब मैं कंपेयर करूं तो a की वैल्यू मुझे मिलती है k, b की वैल्यू मुझे मिलती है minus of twice of k और c की वैल्यू मिलती है सिक्स। ठीक, अब मुझे ये चेक करने के लिए कि इसके रूट्स इक्वल होंगे, ये देखने के लिए मुझे डिस्क्रिमिनेंट d की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो डिस्क्रिमिनेंट d का जो फॉर्मूला होता है वो होता है b square minus four a c. Value substitute करते हैं तो मिलता है minus of twice of k whole square minus four a मतलब के और सी मतलब सिक्स। डी की जो वैल्यू है वो बन जाएगी आपकी four times of k square minus twenty four k. तो ये है डी की value four k square minus twenty four k. तो हमें ये दिया हुआ है कि भाई इस जो ये गिवन Quadratic Equation है इसकी जो रूट्स है, दो रूट्स है, इन ये दोनों इक्वल है। तो जब हमें दे दिया है तो इसका मतलब डेफिनेट कि डी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो। तो यहाँ आप लिखेंगे फॉर इक्वल रूट्स। आपको पता है इक्वल रूट्स के लिए क्या होना चाहिए, डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। और यहाँ पर डिस्क्रिमिनेंट है four k square minus twenty four k, ये जीरो होना चाहिए। अब इसे हमें सिंप्लीफाई करना है। आप देखते हैं कि फोर के स्क्वायर और ट्वेंटी फोर के ये दो टर्म्स है, इसमें क्या कॉमन लिया जा सकता है। फोर और ट्वेंटी फोर में तो फोर कॉमन है, के स्क्वायर और के में के कॉमन है, तो फोर के कॉमन लिया जा सकता है। इनसाइड द ब्रैकेट्स आपके पास रहेगा के और यहाँ पे रहेगा सिंपल माइनस सिक्स एंड इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन है जीरो। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो तीन नंबर से, एक नंबर है फोर, दूसरा नंबर है के और तीसरा नंबर है के माइनस सिक्स। इन तीनों का मल्टीप्लिकेशन जीरो है। ये कब हो सकता है, इन तीनों में से कोई एक जीरो हो। अब फोर तो जीरो हो नहीं सकता, तो इसका मतलब either k is equal to zero और k minus six is equal to zero. K minus six कब जीरो होता है, जब k की वैल्यू सिक्स हो। तो इस तरह से हमें k की दो वैल्यूज मिली, या तो जीरो या सिक्स। इसमें ये वैल्यू रिजेक्ट हो जाएगी। क्यों? देखो Quadratic Equation में क्या होता है, जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जो होगा ना वो कभी जीरो नहीं हो सकता। यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है k, अगर ये जीरो हो गया तो फिर ये लीनियर इक्वेशन बन जाएगी ना, Quadratic Equation की डेफिनेशन से तो निकल जाएगी। तो k की वैल्यू जीरो हो नहीं सकती, इसका मतलब इसका आंसर है k की value six, k equal to six इसका आंसर है।